Hello students, welcome back to my channel. आज हम लोग आपकी वर्कशीट नंबर टेन करने वाले हैं, जो आपकी इंग्लिश की वर्कशीट है Class 7 स्टूडेंट की। तो सभी स्टूडेंट अपनी अपनी नोटबुक निकालेंगे, जिससे आप लोग हैंड टू हैंड ये वर्कशीट कंप्लीट कर सकें और इसे समझ सकें, फिर अपने टीचर से इसे चेक करा सकें। जो पुराने स्टूडेंट्स हैं वो जानते हैं कि मैंने अपने चैनल पे एक गेम स्टार्ट किया हुआ है, जिसमें मैं आप लोगों से क्वेश्चन पुटअप करता हूँ और जो स्टूडेंट उसका आंसर देता है और वो विनर होता है तो उसके घर पे गिफ्ट सेंड किया जाता है। ठीक है बच्चों, अगर आपको उस गेम की पूरी डिटेल चाहिए तो वीडियो आप पूरी देखेंगे, तभी आपको उस गेम की डिटेल पता लग पाएगी और तभी आप गिफ्ट जीत सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट, चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले आप लोग अपना सब्जेक्ट लिखेंगे नोटबुक के अंदर इंग्लिश, क्लास लिखेंगे आपकी एट्थ, वर्कशीट का नंबर डालेंगे आप टेन, वर्कशीट नंबर बच्चों टेन है। यहाँ पे आप अपना नाम लिखेंगे, यहाँ पे अपने क्लास टीचर का नाम, डेट लिखेंगे बच्चों आप 19 अगस्त। ठीक है, ये आपको लिख लेना है, जिससे ये रहेगा कि आप लोग वर्कशीट स्टार्ट कर दिया है आप लोगों ने। अब हम इसको क्लास जो सॉरी आपके यहाँ सेवन्थ आएगी, गलती से एट्थ लिख दिया मैंने, Class 7। ठीक है स्टूडेंट, Class 7 स्टूडेंट की ये वर्कशीट है। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें दिया गया देखो आर्टिकल, और आर्टिकल में हमें देखना है कि दा का प्रयोग कब करते हैं, ए और एन का प्रयोग कर, कब करते हैं। कि हमने पहले भी पढ़ा था कि वोवल्स जो होते हैं, ठीक है, उनके बेसिस पे हम डिफाइन करते हैं कि हमें क्या चीज़ किसके आगे ए लगाना है, किसके आगे दा लगाना है और किसके आगे हमें एन लगाना है। ठीक है, तो यही बताया गया article. A and N are the called in indefinite articles. ठीक है, ये क्या होता है, इनडेफिनेट आर्टिकल्स होते हैं आपके, जहाँ पे ए और एन होते हैं। ठीक है, they are used when we are not talking of any person और थिंग इन पर्टिकुलर। ठीक है, हम इसे कब यूज़ करते हैं, जब हम किसी एक तो पर्सन के बारे में, किसी इंसान के बारे में पर्टिकुलर बात नहीं कर रहे हैं और किसी थिंग के बारे में। ठीक है, ये हम तब यूज करते हैं। जैसे मान लीजिए ये चेयर क्या है, एक पर्टिकुलर चेयर है, ठीक है, एक कैप है। अब एप्पल, ठीक है, एप्पल के आगे एन क्यों आया है, क्योंकि ये वोवल्स का कमाल है। देख देखिए ए ई आई ओ यू, ये बच्चों आपके वोवल्स हैं। ठीक है, तो इनके बेस पे डिपेंड करता है। जैसे अगर ये आपका वोवल्स आ रखे हैं, ठीक है, वोवल्स, इसमें क्या है, वोवल साउंड से हम पढ़ते हैं इसे, वोवल्स साउंड से। ठीक है, क्यों, क्योंकि देखिए इसके आगे अगर आपका एप्पल ए का साउंड आ रहा है तो हम एन लगाएंगे। ठीक है, और चेयर में देखो इसमें से कोई वर्ड नहीं है। ठीक है, देखो किसका साउंड आना चाहिए आपका, ए का साउंड, ई का साउंड, आई का साउंड, ओ का साउंड, you का साउंड, तो हम एन लगाते हैं, अदरवाइज हम ए लगाते हैं। ठीक है, चेयर है।
ठीक है, चेयर में सी का साउंड आ रहा है तो हमने ए लगाया हुआ है। ऐसी कैप में भी आपका सी का साउंड आ रहा है, ठीक है, इसमें से कोई साउंड नहीं आ रहा है तो इसलिए हमने ए लगा, लगा दिया, ठीक है, पार्टिकुलर चीज़ें के लिए। अब देखो अम्ब्रेला, अम्ब्रेला में यू का साउंड आ रहा है और यू हमारे पास है वोवल्स में, तो हम क्या लगाएंगे बच्चों, एन लगाएंगे, ठीक है। तो ये एक छोटी सी चीज़ थी जो आपको समझना बहुत ज़रूरी है, जिसके बेसिस पे आप लोग इस चीज़ को समझ सकते हो आर्टिकल को, ठीक है। अब देखिए the use of a and an depend upon the beginning sound of the word before it is place, ठीक है। बिगिनिंग साउंड, बिगिनिंग साउंड मैंने आपको बताया था वोवल्स, ठीक है, ए ई आई ओ यू, ठीक है। इसको मैं यहाँ पे लिख लूँगा जिससे आप लोग अच्छे से समझ सकें, ए ई आई ओ यू, ठीक है, ये आपके वोवल्स के साउंड है। अब चलिए देखिए अ टॉय, ठीक है, ए कब यूज करेंगे, टी आपका वोवल का साउंड नहीं है, पी भी नहीं है, ठीक है, इसलिए ए आ गया, सी भी नहीं है, बी भी नहीं है, इसलिए हमने ए का प्रयोग कर लिया। अब देखो यूनिवर्सिटी, ठीक है, यू का साउंड आ रहा है बच्चों, यू का, तो यू आपका यहाँ पे है, तो हम क्या लगाएंगे इन सब के लिए, हम क्या लगाते हैं बच्चों, एन लगाते हैं, एन, ठीक है, तो हमारा एन आ जाएगा, एन, ठीक है। Unit, use before, before any word that begins with vowels but pronounce with a consonant sound, ठीक है। देखो ये, हाँ आप देखेंगे इसका जो ये जो है लिखा है आपका, देखो साउंड तो आपका कॉन्सोनेंट का आएगा, मतलब साउंड दूसरा आएगा लिखा है। देखो यूनिवर्सिटी हम कैसे लिखते हैं, यूनिवर्सिटी, तो साउंड, साउंड किसका आ रहा है इसमें, यूनिवर्सिटी, ठीक है, तो यू का आ रहा है, यू का, ठीक है, तो आप में इसमें ए आ जाएगा, जैसे वन वे, ठीक है, वन, तो साउंड इसमें इसका है ही नहीं, ए ई आई ओ का साउंड नहीं है, ओ का, ठीक है, व का है, व का, ठीक है। अगर ओ का साउंड होता तो हम इसमें एन लगाते, ठीक है। ऐसे इसमें देखिए यूनिवर्सिटी, जैसे ये अम्ब्रेला, आ अम्ब्रेला होता है, ठीक है, ऐसे ही आपका यूनिवर्सिटी है, यू, ठीक है, यूनिवर्सिटी, तो यू का साउंड आ रहा है तो नहीं लगाएंगे। अगर अम्ब्रेला यू का साउंड आता तब हम ये लगाते, ठीक है, इसलिए इसे बताया गया आपको, ऐसे करके आपको देखना है। अब देखिए इन सब में आप देखेंगे एग, एग में आपका ए का साउंड आ रहा है, ए का, ठीक है, इसलिए एन लगा दिया। एप्रीकोट में ए का साउंड आ रहा है, ठीक है, ऑक्स में आपका ओ का साउंड आ रहा है, ओ, ठीक है। ऐसे ही एम ए, ठीक है, एम ए, एम ए में आपका एम, ठीक है, तो आपका किसका साउंड आ रहा है इसमें से आप देख सकते हो ए का, ठीक है, इसलिए आपका वहाँ पे एन लगा दिया। अब देखिए एम पी में एम एम पी, ए का साउंड आ रहा है ए का, तो आपने क्या लगा दिया इसमें, एन लगा दिया, ठीक है। ऐसे ही होनेस्ट, ठीक है, ऑनेस्ट, ऑनेस्ट बोलते हैं हम इसमें, ओ का साउंड आ रहा है तो आपका क्या एन आ जाएगा। ऐसे ही और, ठीक है, ओ का साउंड आ रहा है इसलिए एन आ जाएगा, ठीक है। ये आपको ट्रिक है कि अगर साउंड ओ का, ए ई आई ओ यू इनके साउंड आ रहे हैं तो आप एन लगाएंगे, अदरवाइज आप ए लगाएंगे, ठीक है बच्चों। अब देखिए filling the blanks with a और एन, ठीक है, आपको ये कंप्लीट करना है। तो सभी बच्चे अपनी अपनी नोटबुक निकालेंगे और आप लोग देखिए कैसे करेंगे इसको, ठीक है। आप डालेंगे अपना क्वेश्चन, देखेंगे आप क्वेश्चन नंबर ए, ठीक है, क्वेश्चन आपका ए, फिर नोट डाउन करेंगे fill in the blanks with a और एन, ठीक है बच्चों। अब देखिए इसमें क्या क्या दिया गया आपका, इसमें बताया गया ही इज जीनियस, ठीक है, जीनियस में आपका क्या वोवल का साउंड नहीं है जी, उसमें हमने पढ़ा ही नहीं था, मैं बता रहा हूँ ए ई आई ओ यू, ठीक है बच्चों। तो ये आपका क्या आ जाएगा, इसमें ए आ जाएगा, क्योंकि इसमें वोवल्स का साउंड नहीं है। अगर वोवल्स का साउंड होता है तो हम इसमें क्या लिख देते बच्चों, एन लिख देते। अम्ब्रेला, अम्ब्रेला हमने पढ़ा था, यू का साउंड आ रहा है तो आपका एन आ जाएगा, ठीक है स्टूडेंट्स। ही इज इंजीनियर, ई का साउंड आ रहा है, ठीक है, ई का, तो एन आ जाएगा, ठीक है, वोवल्स का साउंड आ रहा है। दिस इज ग्रेट, ठीक है बच्चों, ग्रेट जी का साउंड, जी का साउंड आ रहा है तो ए आ जाएगा। ऐसे ही ईगल, ठीक है, क्या दिया गया इसमें, ईगल, ई, ई का साउंड आ रहा है तो एन आ जाएगा, ठीक है, एन कैपिटल आएगा क्योंकि स्टार्टिंग में लिखा है हमने, आप लोगों को पता होगा, पता होगा स्टार्टिंग में कोई भी वर्ड लिखते हैं तो वो आपका कैपिटल आता है स्टूडेंट्स, ठीक है, तो आपका एन ईगल, ठीक है। तो ये थी आपके सिर्फ आई थिंक फाइव क्वेश्चन दिए थे, तो ये आपके मैंने कंप्लीट करा दिए हैं। चलिए मैं आपको अब गेम के बारे में बता देता हूँ, जो भी स्टूडेंट नए हैं, नए हैं और गेम के बारे में जानना चाहते हैं। देखिए ये एक क्या है, क्यूज कंपटीशन है, क्यूज, ठीक है। इसमें आपका क्या होगा, मैं आप लोगों से क्वेश्चन पूछूंगा, कोई भी क्वेश्चन पूछ सकता हूँ किसी भी वर्कशीट में, ठीक है। कुछ बच्चे कमेंट करते हैं सर आज की वर्कशीट में क्वेश्चन नहीं पूछते। देखो क्वेश्चन आपको तभी मिलेगा अगर आप डेली वर्कशीट मेरे चैनल से कर रहे हो और आप वीडियो को पूरी देख रहे हो, तभी आपको क्वेश्चन जरूर मिलेगा। ऐसा कभी नहीं हुआ कि मैंने किसी वीक क्वेश्चन ना पूछा हो, इस वीक भी मैं क्वेश्चन पूछ भी चुका हूँ और आने वाली वर्कशीट में भी पूछूंगा, ठीक है। तो जो बच्चा डेली सारी वर्कशीट अपनी मेरे चैनल से करेगा उसी को वो बेनिफिट मिल पाएगा, उसी घर पे गिफ्ट डिलीवर हो पाएगा, ठीक है स्टूडेंट्स।
चलिए ठीक है, जैसे क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आपको उसका आंसर देना है, ठीक है। अब आंसर कहाँ देना है, टेलीग्राम पे, जिसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया। टेलीग्राम पे आप आंसर दे सकते हैं, कमेंट में भी, ठीक है। फिर देखिए, अब मान लीजिए बहुत सारे स्टूडेंट ने आंसर दिया, ठीक है, उसमें से एक बच्चा ऐसा है जो वीडियो को डेली देखता है, ठीक है, और वो अपने दस फ्रेंड के साथ भी शेयर करता है और वीडियो को पूरी देखता है फुल, ठीक है, तो वो बच्चा बच्चों विनर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि देखो वही बच्चा वीडियो को पूरी भी देख रहा है और डेली मेरे चैनल से वर्कशीट कर रहा है, क्योंकि इसका मतलब पूरी देख रहा है वो और अच्छे से पढ़ रहा है, और जो मैंने क्वेश्चन दिया है उसके बारे में भी उसने खूब पढ़ाई की है तो उसकी नॉलेज बढ़ रही है, ठीक है। तो वो स्टूडेंट मेहनत कर रहा है, इसलिए उसके उसको विनर सेलेक्ट किया जाएगा और उसके घर पे गिफ्ट सेंड किया जाएगा, ठीक है। एक बात और, गिफ्ट देखो आपके दस से पंद्रह दिन के अंदर घर पे पहुंच रहा है। क्यों? क्योंकि कोविड की वजह से थोड़ा डिले है बच्चों, ठीक है, टेन टू फिफ्टीन डेज लग जाता है। जो स्टूडेंट पुराने सेलेक्टेड हैं उन्हें पता है कि अभी टाइम लग रहा है पहुंचने में, ठीक है। अगर आप लोग भी ऐसे पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो ज़रूर आप लोग Telegram Channel को ज्वाइन करें और सारी वीडियो को पूरी पूरी देखें, जिससे आप लोग भी गिफ्ट जीत सकते हैं, ठीक है स्टूडेंट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye, be safe, stay healthy, जय हिंद, जय भारत।